नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे। तो मेरे को कमेंट सेक्शन में कई लोगों ने पूछा कि इग्निस की एक्चुअली माइलेज क्या है, तो मैंने कहा क्यों ना एक इसका एक वीडियो ही बना दिया जाए। तो just for your sake of information, जो इग्निस है ये अभी तक uh, मेरी अप्रॉक्सीमेटली सेवन थाउजेंड के आसपास चल चुकी है अब। तो पिछले वीडियो में कुछ सौ दो सौ कम थे जो कि अब पूरे हो गए हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली सेवन थाउजेंड किलोमीटर्स चल चुकी है और इसकी एक सर्विस जो है वो हो चुकी है, एक नहीं बल्कि दो सर्विसेज इसकी हो चुकी हैं। तो इसके लिए माइलेज के लिए जो मैंने मेथड निकाला वो बेसिकली हमारा एक फुल टैंक मेथड होता है, उसके थ्रू मैंने माइलेज कैलकुलेट किया। और जो एम I D में माइलेज जो दिखाता है वो है अराउंड अठारह पॉइंट आठ किलोमीटर पर लीटर। तो इसी को वेरीफाई करने के लिए फुल टैंक मेथड से मैंने माइलेज इसका निकाला। अब उसमें क्या किया कि चाहे गाड़ी में कितना भी पेट्रोल था तो मैंने एक बारी फुल टैंक करा लिया और जो ट्रिप मीटर होता है उसको मैंने जीरो पे सेट कर दिया। अब आफ्टर सर्टेन टाइम, कुछ एक आध हफ्ते बाद मैंने उसमें दोबारा पेट्रोल जो है वो जितना भी कम हुआ था, आई I mean mean, मैंने दोबारा जो है उसे वापस फुल टैंक करवाया। तो एक हफ्ते में जो मेरी गाड़ी थी वो चली करीबन तीन सौ चौहत्तर पॉइंट चार किलोमीटर्स। और जब मैंने उसको दोबारा अभी आज फुल टैंक कराया तो उसमें डला petrol around बीस पॉइंट पाँच आठ लीटर्स। तो यानी कि मतलब हुआ कि तीन सौ चौहत्तर पॉइंट चार किलोमीटर गाड़ी जो है वो चली बीस पॉइंट पाँच आठ लीटर्स में। तो अगर हम इसको सिंपली डिवाइड करेंगे कि अगर तीन सौ चौहत्तर पॉइंट चार किलोमीटर मेरी गाड़ी जो है वो बीस पॉइंट पाँच आठ लीटर में चलती है तो एक लीटर में गाड़ी कितना चलेगी, तो एक लीटर में जो गाड़ी चलेगी वो आता है अप्रोक्सीमेटली अठारह पॉइंट एक नौ किलोमीटर्स जो है वो गाड़ी चलती है एक लीटर में। और एम I D में दिखाता है अठारह पॉइंट आठ, तो करीबन पॉइंट सिक्स या पॉइंट सेवन का ही डिफरेंस है, ज्यादा वेरिएशन नहीं है जो फुल टैंक मेथड है और जो एम I D की रीडिंग है। तो अगर आ, मैं इसको अठारह पॉइंट वन को अठारह भी लेके चलूं तो अप्रोक्सीमेटली अठारह का माइलेज है विद ए सी, क्योंकि अभी गर्मियों का सीजन है तो ए सी फुल ऑन चलता है जब भी मैं गाड़ी में जाता हूं। तो विद ए सी इसमें अठारह पॉइंट वन या अठारह, to be on a safer side अठारह का आराम से जो है वो माइलेज मिल रहा है। अब मैं बता देता हूं कि मेरा डेली रन क्या रहता है। मेरा डेली रन बेसिकली ऑफिस का रहता है और ऑफिस में आने जाने में मेरे को ट्रैफिक तो मिलता ही है, तो स्टार्ट स्टॉप ट्रैफिक भी रहता है, कभी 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 स्मूथ भी रहता है और बीच में हाईवे भी रहता है। तो एक मिक्स बैग सा रन है जिसमें सिटी और हाईवे इंक्लूडेड है और मैं ऐसा रैश ड्राइव नहीं करता और बेसिकली ज़्यादा एक्सेलरेट भी उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, कभी कभी तो ऑब्वियसली पड़ती है तो वो करना पड़ता है। तो बेसिकली एक नॉर्मल सिटी ड्राइविंग के हिसाब से जो माइलेज है वो एक अच्छा माइलेज मिल रहा है मेरे को अठारह किलोमीटर पर लीटर का, जो कि अभी मैंने वेरीफाई भी कर लिया है। सो, मैं आशा करता हूं कि इससे आपके जो भी कमेंट्स में जो क्वेश्चंस आ रहे थे वो सॉल्व हो जाएंगी कि इग्निस का माइलेज क्या है। और ये माइलेज सिटी और हाईवे का मिक्स है। अगर आप प्योरली हाईवे चलेंगे और एसी बंद करके चलेंगे जैसे सर्दियों में हम चलते हैं, तो ये इसकी संभावना बढ़ने की और है। और एक और बात, ये जो गाड़ी मैं चला रहा हूँ ये ऑटोमेटिक है, तो ऑटोमेटिक का माइलेज जो है वो आया है अठारह, मैनुअल का हो सकता है शायद इसी के बराबर हो या एक आध किलोमीटर ऊपर ही होगा शायद मेरे हिसाब से। तो मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से जानकारी मिली मिली होगी। अगर मिली है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, वरना आप इसे एज यूजुअल डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है, जो कि मेरे को एनालिटिक्स से पता लगता है कि approximately ninety five percent of the users have not subscribed to the channel, so I request you all to please subscribe and support the channel. And uh, मैंने एक इनिशिएटिव करने स्टार्ट करने की भी बात करी थी लास्ट वीडियो में कि मैं ओनरशिप रिव्यू सीरीज करने का सोच रहा हूं। तो I request everyone who is watching, अगर आपने कोई नई गाड़ी ली है या कुछ टाइम हो गया नई गाड़ी ली हुए और आपने उसको चलाया है, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और आप उसको शेयर करना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, या फिर इंस्टाग्राम का मैं लिंक छोड़ दूंगा वीडियो में डिस्क्रिप्शन में, उस पर आप जाके मेरे को डायरेक्ट डी एम कर सकते हैं कि आप मेरे से एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रहे हैं, तो हम एक वन ऑन वन कॉन्वर्सेशन कर लेंगे वीडियो पे और फिर हम उसको अपलोड भी कर देंगे, तो ताकि यू बाकी जो जिनको डिसीजन लेने में थोड़ी बहुत हेल्प हो सके। और क्योंकि एक पर्सनल टच आ जाता है ओनरशिप रिव्यू से, तो लोग उस पर थोड़ा विश्वास भी ज़्यादा करते हैं, विच I believe, जो कि एक ठीक बात भी है, क्योंकि मैंने भी गाड़ी वीडियोस वगैरह देख के और अपने लॉजिकल रीजनिंग के साथ ही ली थी। तो I hope जो भी मैं बोलता हूँ वो शायद आप तक क्लियरली पहुँच रहा होगा। तो <clears throat> अगर आपको लगता है कि आप शेयर करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद।